नमस्कार, मैं नरेश कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने विश्वसनीय यूट्यूब चैनल पर। तो साथियों, एक और जो है बड़ी न्यूज़ आ रही है आईटीआई एग्ज़ाम को लेकर। तो जल्द ही जो आपके एग्ज़ाम की जो है लेटेस्ट अपडेट भी आ जाएगा, तो उसी के रिगार्डिंग जो है आज का हमारा वीडियो रहने वाला है आप आईटीआई एग्ज़ाम को लेकर। और आपने जो है वीडियो का थंबनेल तो देख लिया होगा, तो काफ़ी जो इम्पोर्टेंट आज का जो वीडियो हमारा रहने वाला है, तो आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो को अंत तक जरूर सुनिएगा। और साथियों, अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी दिखाई दे रहा होगा आपको, तो उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट जो आपको मेरे चैनल के द्वारा जो है रेगुलर मिलती रहे। तो साथियों, अभी जो है हिंदुस्तान टाइम्स के थ्रू जो एक न्यूज़ आई है, तो उसके अंदर जो टेलीग्राम जो इनका हिंदुस्तान लाइव का जो चैनल है उसके ऊपर ये न्यूज़ चल रही है कि होम सेंटर परीक्षा कराने की मांग। तो साथियों, जो आपको पता है कि विधिवत है कि डीएसटी ने अपना जो है आने वाले समय में जो है जल्दी आपका जो है परीक्षा का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और आपके एग्ज़ाम आपको पता ही है कि जो है कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होने वाले हैं। तो यहाँ पर जितने जो है आपके जो सीबीटी एग्ज़ाम है वो होम सेंटर में करवाने की मांग की गई है यहाँ पर। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर बोला गया कि कोरोना काल में आईटीआई की परीक्षा होम सेंटर पर लेने की मांग जोर पकड़ने लगी है। प्राइवेट आईटीआई संचालकों ने इस बात को लेकर डिस्ट्रिक्ट को पत्र भी लिखकर कहा गया कि कोरोना काल में सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूरी है और यह तभी हो सकता है जब आईटीआई की परीक्षा होम सेंटर पर हो। तो यहाँ पर सीबीएसई परीक्षा का हवाला देते हुए भी कहा गया कि कई ट्रेडों की परीक्षा होम सेंटर पर होती है, तो कोरोना काल में भी जो सभी ट्रेडों की परीक्षा होम सेंटर पर कराए जाने की मांग पर सकारात्मक रूप से विचार करना चाहिए। तो काफ़ी बड़ी बात है आप सभी के लिए। तो हो सकता है कि जो है आने वाले समय में जब आपका शेड्यूल जारी हो जाएगा तो उसको लेकर जो है आपके होम सेंटर नियर बाय जो भी आईटी होगी वहाँ पर आपकी शायद कोई सुविधा करवा दी जाए। या अभी तक तो डीएसटी की तरफ से ये है कि प्राइवेट एजेंसी ही आपके एग्ज़ाम लेगी, लेकिन हो, हो सकता है कि जो आपकी डिस्ट्रिक्ट की आईटीआई वहाँ पर कोई सेंटर बन जाए। तो जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगा तो उसके ऊपर मैं आपको ज़रूर अवगत कराऊंगा। और सर साथियों, बात अब रहती है कि काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि डेट शीट कब आएगी, आपका एग्ज़ाम शेड्यूल कब जारी होगा। तो इसके लिए साफ साफ मैं आपको बोलना चाहूँगा, आपको कोई भी इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल और सटीक बात आपको बताऊंगा और उसको गौर से आप सोचिएगा भी कि मेरा जो कहना है कितना सही है कितना गलत। तो सबसे बड़ा जो कारण है यहाँ पर जो एग्ज़ाम पोस्टपोन होने का कि नंबर वन है आपका कोरोना। कोरोना जो है लगातार जो अभी भी अपना असर दिखा रहा है, काफ़ी सारे स्टेट में जो अभी भी स्थिति जो है गंभीर है। नंबर दो बात जो आपकी अभी बिहार के अंदर जो इलेक्शन डिक्लेयर हुए हैं तो उसके कारण जो है डिले किए जा रहे हैं, क्योंकि जब तक बिहार के जो है इलेक्शन कंप्लीट नहीं होंगे तो उससे पहले आपका एग्ज़ाम शेड्यूल आना बनता ही नहीं है साथियों, क्योंकि जो तीन अट्ठाईस जो है अक्टूबर से लेकर तीन जो है नवंबर तक एग्ज़ाम इसके बिहार के अंदर इलेक्शंस है, कई स्टेट में बाई इलेक्शन भी है, तो उनके जब तक संपूर्ण रिजल्ट नहीं आएंगे तब तक जो आपके एग्ज़ाम शेड्यूल नहीं आने वाला है। तो ये मान के चलिएगा कि पंद्रह नवंबर तक तो आपका कुछ भी नहीं होने वाला है, उसके बाद ही जो है कोई आपका शेड्यूल जारी किया जाएगा। तो दो पॉइंट ये हो गए, नंबर एक कोरोना और दूसरा बिहार इलेक्शन। नंबर जो थ्री पॉइंट है सबसे बड़ा है जो है आपका, क्योंकि कोरोना के कारण जो है कई काफ़ी स्टेट्स के अंदर अभी आईटीआई ओपन नहीं हो पाई है, क्योंकि डीएसटी ने पहले बोला था कि जब भी आईटीआई खुलेगी उसके बाद चालीस दिन का जो प्रैक्टिकल पूरा करने के लिए आपको दिन दिए जाएंगे। तो अभी तक आईटीआई खुली नहीं है तो चालीस दिन कब पूरे होंगे, जब खुलेगी तभी उसके बाद चालीस दिन पूरे हो पाएंगे। लेकिन काफ़ी स्टेट में जो आईटीआई खुल भी चुकी है, तो डीएसटी का जो शेड्यूल रहता है वो पूरे ऑल ओवर इंडिया के लिए सेम रहता है। ये नहीं है कि अगर यूपी में आईटीआई खुल चुकी है तो यूपी के अलग से पेपर होंगे, हरियाणा राज्य के अलग होंगे, राजस्थान पंजाब सभी के अलग अलग होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। क्योंकि डीएसटी का जो शेड्यूल रहता है बिल्कुल एक ही दिन के अंदर पूरे भारत में सेम रहता है, तो इसलिए डीएसटी पूरे भारत को रिप्रेजेंट करता है। और मैं भी पूरे भारत की ही बात कर रहा हूँ यहाँ पर, ना कि यूपी पंजाब की, क्योंकि वहाँ पर आईटीआई खुल चुकी है, क्योंकि हरियाणा में अभी तक नहीं खुली है। तो डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंग फोर्टी डेज जो वर्किंग मिलेंगे प्रैक्टिकल वर्क के लिए, तो वो सभी को ही मिलेंगे। तो इसी के अकॉर्डिंग ये तीन रीज़न जो मैंने बताए हैं आपके एग्ज़ाम पोस्टपोन होने के, तो पंद्रह नवंबर तक ये मेरा मानना है कि पंद्रह नवंबर से पहले पहले आपका जो एग्ज़ाम शेड्यूल नहीं आएगा, उसके बाद ही आएगा। और एग्ज़ाम जो है आपके फिर दिसंबर में ही फर्स्ट वीक तक जो है होते ही यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसा ही है साथियों मेरा मानना है, और कितना सही और सटीक बैठेगा ये आपको आने वाले दिनों में जल्द ही पता चल जाएगा। तो साथ ही दी गई सूचना से अगर आप संतुष्ट हैं और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और अपना प्यार जो है चैनल के ऊपर बनाए रखिएगा, ताकि इसी तरह की सही और सटीक जानकारी आपको मेरे चैनल के द्वारा मिलती रहे। तो साथियों आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ग्रुप का टेलीग्राम ग्रुप है चैनल का, तो उसको भी जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वहाँ पर भी इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट जो आपको मिलती रहे। तो साथियों मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।